नमस्कार मैं साक्षी MNS News Life में आप सबी दर्शकों का स्वागत है खबरों के और बढ़ने से पहले एक नजर आज के हेडलाइन्स के और नागपूर में 30 नौवंबर से शुरू होगा खासदा सामस्रूतिक महुत्सो ISRO ने 19 को लॉंच किया His IS Satellite RLSP नेता की हत्या पर बवाल, CEO को बनाया बंधव कटनी में घर में गुसकर सोते पादिवार पर जान लेवा हमला 88 प्रतिशत हुआ मतदान अब खबरे विस्तार से केंडिय मंत्री निदिन गड़करी इनकी संकलपना में साकार हुए थाजदर संस्टूतिक मात्षव 30 नवंबर से शुरू हो रहा है इस मात्षव से उपर हैज हनी के संस्हुतिक शेटरों में बड़ा ही उत्साहगरा वातावरन है यह मात्षव का Kap गीत यह मात्षव का शिर्षबरी बेड़े दिल्मी थी खाहिशे आखों में खाब थे सारे फंकार क्या फंभी बेताब थे अब सभी को मिरा है तरा बलके रह जाएगा यादगार बहुत सो शानदार बहुत सो खासदार बहुत सो शानदार बहुत सो खासदार भारतिया अंतरिक्ष अनुसंधान संगतन ISRO ने अपने विश्वस्निय रोकेट PSLV C-43 को गुरुवार्दिनांग 19 को यहाँ भारत के प्रुथ्वी अवलोकर उपग्रह HIS IS और 8 डेशों के 30 अन्य उपग्रह को लेकर रवाना किया और भारतिया उपग्रह सपलता पुर्वा कक्षा में साबित हो गया मोति हली पूर्वी चंपारन के पकड़ी त्याल में RLSP नेता की हत्या के बाल बवाल मज गया हत्या की विरोध में हजारों लोगों की भीड ने लाटी रंडों के साथ गांधी चौक पर शवर अपकर प्रदर्शन शुरू कर दिया लोगों की भीड इतनी भी काबू हो गई की मौके पर पहुँचे सी-ओ और पोलीस को भी बंदग बना दिया कटनी चिले के बखले हट्टा गाव में एक युवक ने एक परिवार पर सुबह असोते समय जानलेवा हमला किया इस हमले से पती-पत्नी की मौत हो गई जबकि 14 साल का बेटा गंबीर रूप से जखमी हो गया हमले के बाल युवक ने भी जहर पी लिया उसकी हालत गंबीर है युवक को पुलिस ने पकड़ लिया और इलाज के लिए अस्पतार में भर्जी कराया गया है मनावर में हुआ 78 प्रतिशक मतदान 95 वर्षिय मतदाता ने मत दाला धार जी लेके मनावर में भाजपा से पूर्वा मत्री और कॉंग्रेस से जयस के राष्ट्रिय संयोजग के बीच काटे की टपकर विदान सबा चुनाओं में हो रही है आज वोटिंग का प्रतिशक शाम बाज बजे तक 78 प्रतिशक रहा वोटिंग के अंतिम मतदाता पंचाने वर्षिय सुगनी भाई जैन रही तो फ़बरों में आज के लिए इतना ही सब्सक्राइब करें धन्यावाट